omshanti. avyaktvani 27-12-1983। भिखारी नहींसदाकेअधिकारीबनो। अमरनाथ शिव बाबा स्वदर्शन चक्रधारी बच्चों प्रति बोले, आज विश्व रचता बाप विश्व की परिक्रमा लगाते हुए अपने मिलन स्थान पर बच्चों की रूहानी महफिल में पहुंच गए हैं। विश्व परिक्रमा में क्या देखा? दाता के बच्चे सर्व आत्माएं भिखारी के रूप में भीख मांग रही हैं। कोई रॉयल भिखारी, कोई साधारण भिखारी। सभी के मुख में व मन में यह यह दे दो, यह दे दो का ही आवाज सुनाई देता था। कोई धन के भिखारी, कोई सहयोग के भिखारी, कोई संबंध के भिखारी, कोई थोड़े समय के लिए सुख चैन के भिखारी, कोई आराम व नींद के भिखारी, कोई मुक्ति के भिखारी, कोई दर्शन के भिखारी, कोई मृत्यु के भिखारी, कोई फॉलोअर्स के भिखारी। ऐसे अनेक प्रकार के बाप से, महान आत्माओं से, देव आत्माओं से और साकार संबंध वाली आत्माओं से यह दो, यह दो की भीख मांग रहे हैं। तो उस बेगर्स की दुनिया देख स्वराज्य अधिकारी की महफिल में आप पहुंचे हैं। अधिकारी और अधीन भिखारी आत्माओं में कितना अंतर है। बेगर से दाता के बच्चे बन गए, अर्थात मास्टर व अधिकारी बन गए। अधिकारी यह दो, यह दो संकल्प में भी भीख नहीं मांगते। भिखारी का शब्द है दे दो और अधिकारी का शब्द है यह सब अधिकार हैं। ऐसी अधिकारी आत्माएं बने हो ना। दाता बाप ने बिना मांगे सर्व अविनाशी प्राप्ति का अधिकार स्वतः ही दे दिया। आप सबने एक ही शब्द का संकल्प किया, मेरा बाबा, और बाप ने एक ही शब्द में कहा, सर्व खजानों का संसार तेरा। एक ही संकल्प व बोल अधिकारी बनाने के निमित्त बना।
मेरा और तेरा, यही दोनों शब्द चक्र में भी फंसाता है और यही दोनों शब्द सर्वविनाशी दुखमय चक्र से छुड़ाए सर्व प्राप्तियों के अधिकारी भी बनाता है। अनेक चक्र से छूटकर एक स्वदर्शन चक्र ले लिया, अर्थात स्वदर्शन चक्रधारी बन गए। कभी भी किसी भी प्रकार के तन मन धन जन संबंध संपर्क के चक्र में फंसते हो तो उसका कारण स्वदर्शन चक्र को छोड़ देते हो। स्वदर्शन चक्र सदा ही एक ही उंगली पर दिखाते हैं, पांच उंगलियां व दो उंगलियां नहीं, एक उंगली अर्थात एक ही संकल्प, मैं बाप का और बाप मेरा। एक ही संकल्प रूपी एक उंगली पर स्वदर्शन चक्र चलता है। एक को छोड़ अनेक संकल्पों में जाते हो, अनेक चक्रों में फंसते हो। स्वदर्शन चक्रधारी अर्थात स्व का दर्शन करना और सदा के लिए प्रसन्न चित्त रहना। स्वदर्शन नहीं तो प्रसन्न चित्त के बजाय प्रश्न चित्त हो जाता। प्रसन्न चित्त अर्थात जहां कोई प्रश्न नहीं तो सदा स्वदर्शन द्वारा प्रसन्न चित्त अर्थात सर्व प्राप्ति के अधिकारी। स्वप्न में भी बाप के आगे भिखारी रूप नहीं, यह काम कर लो या करा लो, यह अनुभव करा लो, यह विघ्न मिटा लो। मास्टर दाता की दरबार में कोई अप्राप्ति हो सकती है? अविनाशी स्वराज्य, ऐसे राज में जहां सर्व खजानों के भंडार भरपूर हैं, भंडारे भरपूर में कोई कमी हो सकती है? जो स्वतः ही बिना आपके मांगने के अविनाशी और अथाह देने वाला दाता, उसको कहने की क्या आवश्यकता है? आपके संकल्प से, सोचने से पदम गुना ज्यादा बाप स्वयं ही देते हैं, तो संकल्प में भी यह भिखारीपन नहीं, इसको कहा जाता है अधिकारी। ऐसे अधिकारी बने हो, सब कुछ पा लिया, यही गीत गाते हो ना। वह अभी यह पाना है, पाना है, यह फरियाद के गीत गाते हो। जहाँ याद है वहाँ फरियाद नहीं, जहाँ फरियाद है वहाँ याद नहीं। समझा?
कभी-कभी राज्य अधिकारी की स्थिति की ड्रेस बदलकर मांगने वाली भिखारी की स्थिति की पुरानी ड्रेस धारण तो नहीं कर लेते हो। संस्कार रूपी पेटी में छिपाकर तो नहीं रखी है। पेटी सहित स्थिति रूपी ड्रेस को जला दिया है व आईवेल के लिए किनारे कर रख लिया है। संस्कार में भी अंश मात्र न हो, नहीं तो दुरंगी बन जाते, कभी भिखारी कभी अधिकारी। इसलिए सदा एक श्रेष्ठ रंग में रहो। पंजाब वाले तो रंग चढ़ाने में होशियार है ना, कच्चे रंग वाले तो नहीं है ना। और राजस्थान वाले राज्य अधिकारी है ना, अधीनता के संस्कार वाले नहीं, सदा राज्य अधिकारी। तीसरा है इंदौर, सदा माया के प्रभाव से परे। इंडोर, अंदर रहने वाले, अर्थात सदा बाप की छत्र छाया के अंदर रहने वाले, वह भी माया जीत हो गए ना। चौथा ग्रुप है महाराष्ट्र, अर्थात महान आत्मा, सब में महान, संकल्प, बोल और कर्म तीनों महा महान हैं। महान आत्माएं अर्थात संपन्न आत्माएं। चार तरफ की चार नदियां इकट्ठी हुई हैं, लेकिन सभी सर्व प्राप्ति स्वरूप अधिकारी हो ना। चार के बीच में पांचवें हैं डबल विदेशी। पांच नदियों का मिलन कहाँ पर है? Madhuban के तट पर। नदियों और सागर का मिलन है। अच्छा, सदा स्वराज्य अधिकारी, स्वदर्शन चक्रधारी, सदा प्रसन्न चित्त रहने वाले, सर्व खजानों से भरपूर महान आत्माएं, भिखारीपन को स्वप्न से भी समाप्त करने वाले, ऐसे दाता के मालामाल बच्चों को अविनाशी बाप दादा की अमर भव की सदा संपन्न स्वरूप की याद प्यार और नमस्ते। बाबा आपको भी नमस्ते। omshanti.